अंजीर के फायदे, नुकसान और खाने के तरीके एक अंजीर के फायदे वजन घटाने के लिए अंजीर वजन को घटाने में भी अत्यांत सहायक होते हैं इस वजह से इसको मोटे लोगों को खाने की सलाह भी दी जाती है परंतो इसके अधिक्तम सेवन से सावधान रहें क्योंकि इससे आपका वजन बढ़ भी सकता है, खासकर यदि आप इसे दूद के साथ लें दो अंजीर के लाबदायक गुम यौन रोगों का उपचार करें अंजीर परंपरागत रूप से भारतिय उप महादवीप और कई अन्यक शेत्रों में यौन रोगों को ठीट करने के लिए इस्तेमाल किया गया है यह यौन संचारित रोगों के लिए भी एक सफल उपचार माना जाता है, हाला कि अनुसंधानों ने इसके सकारात्मक प्रभाव की पुष्टी अभी तक नहीं करी है यह स्तंभन दोश के उपचार में भी इस्तेमाल किया जाता है पौरानिक कथाओं में अन्जीर को एक शक्तिशाली यौन पूरत के रूप में देखा गया है यौन शक्ती बढ़ाने के लिए दो रिंट तीन अन्जीर पूरी रात दूद में सोखने के लिए छोड़ दें और सुबह खा लें यह प्रजनन स्वास्थिय रिप्रडुक्टिव हेल्थ को भी बढ़ावा देता है इस तरह गर्भावस्था में अन्जीर अच्छा है गर्भवती स्त्रियों में लोह की कमी को भी पूरा करता है तीन अन्जीर का उप्योग कब्स से छुटकारा दिलाए अन्जीर में उच्छा मात्रा में फाइबर पाया जाता है एक मध्य माकार 50 ग्राम के अन्जीर में 1.4-5 ग्राम फाइबर होता है जो ना केवल कब्स से राहत दिलाता है अपितू उससे बचाब भी करता है यह मल त्यागने की क्रिया को बहुत ही आसान बना देता है और उसे नियमित भी करता है दो अन्जीर को राद भर पानी में बिगो कर सुबह खाने से और उपर से उसी पानी को पीने से पेच साफ हो जाता है अन्जीर का सेवन करने से डायरिया से भी बचा जा सकता है अंजीर पाचन शक्ती में सुधारला उससे संबंधित समस्याओं का आंत करता है चार अंजीर का उप्योग हड्डियों के लिए अंजीर केल्शियम से प्रचुर होता है जो हड्डियों को मजबूख बनाने के लिए प्रमुख तत्व है इसका सेवन करने से ऑस्टियो परोसिस जैसे हड्डियों के विकारों से भी संरक्षन मिलता है चुनकि यह फॉस्फोरस का भी एक सम्रिधस रोथ है इसलिए यह हड्डियों के विकास को बढ़ावा देता है और उनके पतन को भी रोकता है पांच अंजीर के लाब कॉलेस्टरॉल को कम करने के लिए अंजीर में पैक्टिन नामक एक खुलनशील फाइबर होता है जो कॉलेस्टरॉल को नियंतरित करने में निपुन होता है अंजीर में उमेगा रिंट 3, ओमेगा रिंट 6 फैटी एसिड, फीटोस्टेरोल योगी केवं विटामिन E, E और के भी नहित हैं जो ना केवल कॉलेस्ट्रॉल को कम करते हैं अपितु ब्लड प्रेश को भी नियमित रखते हैं 6 अंजीर के लाब उच्च रक्ट्चाप को घटाएं अंजीर में पोटेशियम उच्च मातरा और सोडियम निम्म मातरा में पाया जाता है इसलिए इसके ये पोशक बुन इसको हाइपटेंशन के रोगियों के लिए सर्वोत्तम बनाते हैं यह आपकी नसों को शांत्रा खाप और उमेगा रिंट 6 फैटी एसिद्स नहित होते हैं यह फैटी एसिद कॉरोनरी हृदय रोग के जोखिम को कम करने में अती सक्षम होते हैं इसके अलावा अंजीर के पत्ते ट्राइडिसराइड जो हृदय संबंधित रोगों का एक मुख्य कारण है को कम करने में भी मदद करते हैं 8 अंजीर के लाबतायक गुन कैंसर से संरक्षन करें यह हॉमून्स को संचालित कर महिलाओं में रिजिनोवरिती मेनपॉस के बाद हुने वाले स्तन कैंसर की संभावना को बहुत हद तक कम कर देता है 9 अंजीर के फाइदे मधुमेह के रोगियों के लिए American Diabetes Association के अनुसार अंजीर मधुमेह को कंट्रोल करने में अतिसक्षम होते हैं अंजीर की पत्तियों का सेवन मधुमेह के रोगियों की इंसुलिन के इंजेक्शन पर निर्भरता को कम करता है अंजीर पोटेशियम का भी एक समरिधस रोथ है जो शरीर द्वारा किये जाने वाले शुगर के अफशोशन अब्सॉप्शन पर नियंत्रन रखता है यह ब्लड शुगर के स्तर में आने वाले मुख्य उतार चड़ाव पर रोख लगा, मधुमेह के रोगियों को एक आम जिंदगी जीने में मदद करता है दस अंजीर का उप्योग मूत्र समस्याओं के लिए अंजीर में उच्च मात्रा में पुटेशियम होता है जो मूत्र द्वारा शरीर से बाहर निकलने वाले तत्व को नियंत्रित करता है यह केल्शियम के पतन को रोकता है और विशाक्त पादार्थों को शरीर से बाहर निकाल फिकता है ग्यारह अंजीर का सेवन आखों के लिए आखों का चकत्तेदारद पतन, macular degeneration उम्र के साथ बहुत ही आम बात है और यह आखों की दृष्टी में कमी आने की एक वज़े होती है अंजीर खाने से यह प्रतिक्रिया बहुत ही धीमी हो जाती है बारह अंजीर खाने के फायदे गले के दर्द से राहत दिलाएं यह ना केवल गले में होने वाले दर्द से राहत दिलाता है अपेतु गालों की सूजन, चीक इंफ्लमेशन के उपचार के लिए भी उप्योगी है यह स्वर्तंत्री, वोकल कॉद्स पर पढ़ रहे स्ट्रेस को कम कर उसमें हो रहे दर्द को भी कम करता है यह खानसी एवं अन्यश्वसन प्रनाली से संबंधित विकारों का इलाज करने में भी अत्यंत सक्षम है अंजीर के नुकसान अंजीर में कई पोशक तत्व होते हैं जो तवचा, बालों और समगर स्वास्थे के लिए फाइदेमंद होते हैं किन्तु अंजीर के अधिक सेवन से कई प्रकार के दुश्प्रभाव हो सकते हैं इसलिए आपको इसके दुश्प्रभवों से बचने के लिए इसका उचित मातरा में सेवन करना चाहिए. अंजीर के अधिकतम सेवन करने से डायरिया हो सकता है. सुखे हुए अंजीरों में शुगर उच्च मातरा में पाई जाती है जिसके सेवन से आपके दांट सर सकते हैं. संभवत आपको अंजीर से अलजी हो सकती है तो इसे पहली बार कम मातरा में ही खाएं. एक ही सप्ताह में बहुत सारे अंजीर खानी की वजह से आपके पाचन प्रनाली में ब्लीडिंग हो सकती है अंजीर का अधिक सेवन पेक पर भारी हो सकता है जिससे पेक दर्ध हो सकता है